हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप लोग। तो आज हम लोग देखेंगे प्राचीन भारतीय इतिहास के अंतर्गत क्लास नंबर 16, जिसके अंतर्गत हम लोग बात करेंगे वैदिक कालीन सामाजिक संरचना। और इसके अंतर्गत देखिए अब जो भी यहाँ पे वैदिक काल को जो दो भागों में बांटा गया है, ऋग वैदिक और उत्तर वैदिक। यहाँ पे ऋग वैदिक काल की निरंतरता को उत्तर वैदिक काल में हम लोग देखने का प्रयास करेंगे। साथ में यहाँ पे कौन-कौन से चेंजेज हो रहे हैं उसे भी हम लोग देखने का प्रयास करेंगे, बहुत सारे वो भी तथ्यों के साथ और कॉन्सेप्ट भी इसमें शामिल होगा। तो चलिए हम लोग क्लास को शुरू करते हैं। यहाँ पे जैसा कि आप देख पा रहे हैं यहाँ पे ऋग वैदिक कालीन सामाजिक व्यवस्था। सबसे पहले हम लोग बात करेंगे समतावादी समाज। नाम से ही लग रहा है समतावादी समाज, और इस तरीके के समतावादी समाज को अगर हम लोग जनजातीय समाज कहें अभी तक के हिस्ट्री में, तो इसमें कहना कोई अतिशयोक्ति नहीं होगी, क्योंकि देखिए ऋग वैदिक समाज बिल्कुल उस समय कबीलाई समाज था जो पूरी तरीके से वर्गहीन, जाति विहीन स्वरूप लिए हुआ था। सामाजिक जो जटिलता थी पूरी तरीके से इसका अभाव था। संपत्ति की अवधारणा बिल्कुल यहाँ पे थी ही नहीं। उत्पादन संसाधनों को प्राप्त करने की पूरी तरीके से एक तरीके से स्वतंत्रता यहाँ पे मौजूद थी। तो संसाधनों पे भी यहाँ पे किसी भी प्रकार का कोई रोक टोक नहीं था, ठीक है। तो कुल मिला के देखिए यहाँ पे इन सारे बिंदुओं को ध्यान में रखते हुए हम लोग कह सकते हैं कि बिल्कुल जो ऋग वैदिक समाज था जनजातीय समाज से युक्त होते हुए बिल्कुल वर्गविहीन था, वर्गहीन विहीन के साथ साथ जाति विहीन भी था। इसके अलावा कहा जा रहा है कि पूरी तरीके से, ठीक है, सामाजिक जटिलताओं का अभाव था, संपत्ति की अवधारणा अनुपस्थित होने के कारण उत्पादन। हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप लोग। तो आज हम लोग देखेंगे प्राचीन भारतीय इतिहास के अंतर्गत क्लास नंबर 16। इसके अंतर्गत देखिए अब जो भी वैदिक कालीन सामाजिक संरचना के अंतर्गत ऋग वैदिक कालीन समाज क्या था, उत्तर वैदिक कालीन समाज क्या था, इसमें बहुत सारे तथ्यों को यहाँ पे शामिल किया गया है। तो चलिए क्लास को हम लोग शुरू करते हैं। देख पा रहे हैं जैसा कि ऋग वैदिक कालीन सामाजिक व्यवस्था नंबर वन है यहाँ पे समतावादी समाज, या फिर आप कह सकते हैं जनजातीय समाज, क्योंकि अभी तक जो समतावादी के जो तत्व हैं, समानता के जो तत्व हैं, अभी तक सबसे अधिक इन्हीं जनजातीय समाज में देखने के लिए हमें मिलता है। इसीलिए यहाँ पे कहा जा रहा है कि जो ऋग वैदिक समाज था, बिल्कुल देखिए अगर उस समय के संदर्भ में अगर देखा जाए तो कबीलाई समाज से युक्त था, कई सारे कबीलों में बटा हुआ था। ऑलरेडी शुरुआती के जो ऋग वैदिक जो कबीलाई था, ठीक है, चार पांच भागों में लोग बटे हुए थे। इसके बाद से कहा जा रहा है कि बिल्कुल ही वर्ग विहीन था, कोई यहाँ पे अमीर गरीब नहीं, ठीक है। तो हम लोग स्वाभाविक है कि इसे हम लोग समतावादी समाज कह सकते हैं। जाति विहीन था, जातियों के लेके वैसी कोई यहाँ पे अवधारणा थी ही नहीं। इसके अलावा समाज जो कहा जा रहा है कि जटिलताओं का, जो एक जटिल समाज होना चाहिए, डाइवर्सिटी वाला समाज होना चाहिए, वैसा मौजूद नहीं था। संपत्ति की अवधारणा अगर उस समय देखा जाए तो बिल्कुल अनुपस्थित था और उत्पादन का जो भी साधन था किसी भी प्रकार का कोई भी बैरियर नहीं था। जो जितना सक्षम होता था वो उन उत्पादन के साधनों का पूरी तरीके से प्रयोग करता था। इन सारे बिंदुओं को अगर ध्यान में अगर आप रख के देखें तो देखिए बिल्कुल आज के समय में हमें बिल्कुल ऐसा दिखाई नहीं देता है। अलग अलग, ठीक है, हर एक क्षेत्र में पूरी तरीके से बहुत सारे वर्ग हैं यहाँ पे। अब मिडिल वर्ग है, ठीक है, अपर वर्ग है, लोअर, ठीक है, लोअर क्लास है, ऐसे बहुत सारे जो जनजातीय समाज से युक्त वर्तमान में ऐसी कोई ऐसी प्रणाली हमें दिखाई नहीं देती है। हेलो फ्रेंड्स, हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप लोग? तो आज हम लोग देखेंगे प्राचीन भारतीय इतिहास के अंतर्गत क्लास नंबर 16, जिसके अंतर्गत हम लोग चर्चा करेंगे वैदिक कालीन सामाजिक संरचना। अब वैदिक कालीन सामाजिक संरचना को भी यहाँ पे दो भागों में बांट दिया गया है, क्योंकि ऋग्वैदिक के ऋग्वैदिक से लेके उत्तर वैदिक कालीन तक आते आते समाज में किस प्रकार से यहाँ पे चेंजेज आया, ऐसे कौन कौन से चीज़ थे जो ऋग्वैदिक काल में भी था, उत्तर वैदिक काल में था, इन सारे चीज़ों को हम लोग बहुत सारे फैक्ट और कंसेप्ट दोनों को साथ में लेते हुए हम लोग देखेंगे। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं, सबसे पहले हम लोग बात करते हैं समतावादी समाज। समतावादी समाज के जो तत्व है किसी भी जनजातीय समाज में अभी तक बहुत बहुतायत मात्रा के रूप में यहाँ पे दिखाई देता है। इसीलिए यहाँ पे कहा जा रहा है कि जब समतावादी यहाँ पे जनजाति जब जुड़ा हुआ है तो ऐसा चीज उस समय जो ऋग्वैदिक समाज था उस समय का जो खासकर कबीलाई समाज जो पूरी तरीके से युक्त था इसमें मौजूद था। यहाँ पे इस कबीलाई समाज में जाति विहीन जाति विहीन के साथ साथ वर्ग विहीन, कोई भी उच्च, ठीक है, निम्न, मध्यम, कहीं कुछ नहीं, सब लोग यहाँ पे बराबर हैं। समाज जो था उस समय का, जो पूरी तरीके से जटिलता से, ठीक है, पूरी तरीके से, ठीक है, मतलब अनियुक्त कहा जा सकता है। जटिलता यहाँ पे कुछ थी ही नहीं, डाइवर्सिटी नहीं थी। जो भी थे यहाँ पे उस समय आर्य लोग थे, अपने में रह के लोग, ठीक है, रह रहे थे। संपत्ति की अवधारणा थी ही नहीं यहाँ पे। इसके अलावा साथ साथ संसाधनों के दोहन को लेके बिल्कुल आज़ादी थी कि जिसके पास जितना कैपेसिटी है उन संसाधनों का दोहन करें। और उस समय के अगर संसाधन के रूप में देखेंगे तो क्या था उस समय, आप लोगों को ऑलरेडी मैंने पढ़ाया हुआ है, खासकर आर्थिक के क्षेत्र में हो गया, आर्थिक के क्षेत्र के साथ साथ और भी राजनीतिक जैसे क्षेत्रों में। अब जो भी यहाँ पे संसाधनों की बात की जा रही है, चाहे वो पशुपालन के रूप में हो गया, कृषि के रूप में हो गया, आप उसका, ठीक है, उस समय के जो लोग हैं, मज़ा नहीं आया। हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप लोग? तो आज हम लोग देखेंगे प्राचीन भारतीय इतिहास के अंतर्गत क्लास नंबर 16, जिसके अंतर्गत हम लोग चर्चा करेंगे वैदिक कालीन सामाजिक संरचना। अब इस वैदिक कालीन सामाजिक संरचना को दो भागों में बांट दिया गया है, जैसे कि सबसे पहले आएगा ऋग्वैदिक कालीन सामाजिक संरचना, उसके तत्पश्चात हम लोग देखेंगे उत्तर वैदिक कालीन सामाजिक संरचना। दोनों को हम लोग कंपैरेटिव स्टडी करते चलेंगे, जिसकी वजह से फैक्ट के साथ साथ कॉन्सेप्ट भी हमारा क्लियर होते चले। तो यहाँ पे देखिए, सामाजिक संरचना के अंतर्गत वैदिक कालीन जो समाज था, बहुत ही शानदार समाज आप कह सकते हैं, बिल्कुल समतामूलक समाज के रूप में मौजूद था। कोई यहाँ पे वर्ग विहीन, जाति विहीन, ठीक है, समाज बहुत अधिक उस समय कॉम्प्लेक्स नहीं हुआ करता था। संपत्ति की अवधारणा जैसे चीज़ कोई यहाँ पे मौजूद नहीं थी। उत्पादन के जो भी साधन थे, पूरी तरीके से कहा जा रहा है कि यहाँ पे सबको छूट थी, जितना मन करे यहाँ पे जो भी रिसोर्स है उसका लोग उपयोग करते ही करते थे। इसीलिए यहाँ पे इन्हीं सब गुणों की वजह से यहाँ पे कहा जा रहा है कि वैदिक कालीन जो सामाजिक संरचना थी बिल्कुल जनजातीय समाज से युक्त थी। और ये जो जनजातीय समाज के जो तत्व है हमें कबीलाई समाज में देखने के लिए मिलता था, और उस समय जो ऋग्वैदिक समाज था बिल्कुल कबीलाई स्वरूप से युक्त था। और कोई भी कबीलाई समाज में अगर देखें आप तो जैसे कि जाति विहीन हो गया, जाति विहीन के साथ साथ आपको वर्ग विहीन भी देखने के लिए मिल जाएगा। कोई अमीर गरीब यहाँ पे है ही नहीं, सब यहाँ पे समान रूप से काम कर रहे हैं। जटिलता दूर दूर तक आपको दिखाई नहीं देगा। साथ में कहा जा रहा है कि संपत्ति की अवधारणा इस तरह के जो चीज़ थी यहाँ पे मौजूद थी ही नहीं। जो भी कहा जा रहा है कि संपत्ति की अवधारणा अनुपस्थित होने के कारण उत्पादन साधनों को प्राप्त करने की भी पूरी तरीके से स्वतंत्रता थी। तो जो भी यहाँ पे उत्पादन का जो साधन था उस समय जनरली अगर देख सकते थे, ठीक है, उस समय पशुपालन था। पशुपालन से अब जो भी दुग्ध वगैरह प्राप्त किया जा रहा है, अब दुग्ध प्राप्त किया जा रहा है उस कबीलाई समाज में, तो भाई उसको अब कितना दिन तक स्टोर किया जा सकता था? लंबे समय तक स्टोर किया नहीं जा सकता था। सबके पास गाय है, सबके पास दूध भी, दुग्ध भी हो रहा है। इसके अलावा कृषि का भी इतना अधिक वैज्ञानिकरण नहीं हुआ था। तो कुल मिला के यहाँ पे इसीलिए कहा जा रहा है कि समतावादी समाज से पूरी तरीके से ये युक्त था। उसी तरीके से यहाँ पे कहा जा रहा है कि चतुर्वर्ण में विभाजित समाज। अब ध्यान रखिएगा, ऋग वैदिक कालीन जो समाज था, पितृसत्तात्मक समाज था, इसमें कई पीढ़ियों तक के संबंधियों का समावेश होता था और इसी को ध्यान में रखते हुए समाज को उस समय चार वर्णों में पूरी तरीके से यहाँ पे बांट दिया गया। और चार वर्णों में जब बांट दिया गया तो ध्यान रखिएगा बात कि, किसकी की जा रही है, ऋग्वैदिक काल की। तो यहाँ पे सबसे पहले ब्राह्मण, इसके अलावा क्षत्रिय, वैश्य, शूद्र को ध्यान रखिएगा सबसे लास्ट में जोड़ा गया था। जब मैं आप लोगों को वैदिक ग्रंथ करा रहा था उसमें मैंने आप लोगों को बताया गया था, ठीक है, मैंने मेरे द्वारा बताया गया था कि ये जो शूद्र शब्द को ऋग्वेद के दसवें मंडल में, दसवें मंडल का, ठीक है, दसवें मंडल का जो संबंध है पुरुष सूक्त से है, पुरुष सूक्त, इसी में उसको, ठीक है, जोड़ा गया है। फिर कहा जा रहा है कि इस वर्ण विभाजन के बावजूद सामाजिक गतिशीलता पूरी तरीके से यहाँ पे बाधित हुई ही नहीं थी। गतिशीलता यहाँ पे, ठीक है, मौजूद थी। भले आपको लोगों को यहाँ पे दिखाई दे रहा है कि ब्राह्मण है, क्षत्रिय है, वैश्य है, शूद्र है, लेकिन ये बिल्कुल साथ साथ यहाँ पे रहा करते थे। वर्ण व्यवस्था का क्योंकि यहाँ पे पूरी तरीके से जो आधार ही था कर्म था, कर्म के आधार पे था, ना कि यहाँ पे किसी प्रकार की वंशानुगत कोई संरचना थी। कर्म में परिवर्तन के साथ उस समय वर्ण में परिवर्तन हो जाता था। ऋग्वेद में उल्लिखित एक सूत्र भी है यहाँ पे, ठीक है, सूक्त के रूप में आप इसे समझ सकते हैं। एक बालक कहता है कि जैसे कि मैं कवि हूँ, मेरे पिता चिकित्सक हैं और मेरी माता अनाज पास पीसती है। इस बात का पूरा परिणाम है, ठीक है, प्रमाण के रूप में, परिणाम के रूप में है कि एक ही परिवार के लोग विभिन्न पेशों को अपना सकते थे। तो कुल मिला के देखा जाए तो चतुर्थ वर्ण विभाजित जो समाज हुआ था ये बस यहाँ पे जो आधार था इसका, फाइनली कर्म को फोकस में रख के सारा चीज़ यहाँ पे किया जा रहा था। लेकिन यही चीज़ है कि ये जो निरंतरता है उत्तर वैदिक काल तक आते आते टूट गई। अब यहाँ पे कर्म प्रधान ना होके पूरी तरीके से अब इसको ब्लड रिलेशन से जोड़ दिया गया कि अब वही है कि ब्राह्मण का बेटा ब्राह्मण, क्षत्रिय का बेटा क्षत्रिय, ठीक है। एक जो वंशानुगत संरचना है इस सिस्टम के अंतर्गत ला दिया, तो उसे हम लोग देखेंगे उत्तर वैदिक काल में। उसी तरीके से यहाँ पे है दास व्यवस्था। अब दास व्यवस्था को लग रहा होगा, ठीक है, कि बिल्कुल एक दूसरे टाइप का जो मन में ख्याल आ रहा होगा, वैसा यहाँ पे कुछ भी था नहीं। ऋग्वैदिक काल में दास व्यवस्था अस्तित्व में तो था, प्रायः जो भी युद्धबंदी होते थे, क्योंकि उस समय जो युद्ध वगैरह होते थे गाय के लेके खासकर अधिकतर युद्ध किया गया था उस समय, किंतु ये जो दास थे युद्धबंदियों को बनाया जाता था, इनका जो प्रयोग था पूरी तरीके से देखिए घरेलू काम कार्यों के लिए, घरेलू कार्यों के लिए उस समय किया जाता था। आर्थिक उत्पादन में इनका बहुत अधिक रोल नहीं होता था। उसी तरीके से स्त्रियों की स्थिति, स्त्रियों की स्थिति को लेके ये जो ऋग्वैदिक काल है, बिल्कुल अगर कहा जाए कि ये गोल्डन टाइम है, तो इसमें कोई इसमें अतिशयोक्ति नहीं होना चाहिए, क्योंकि ऋग्वैदिक काल में स्त्रियों की स्थिति बेहद ही शानदार है। इसके बाद से अभी तक अगर आप, आप देख लीजिए, इक्कीसवीं सदी तक देख लीजिए, तो शायद वो आज़ादी देखने के लिए हमें नहीं मिलेगा जो यहाँ पे हमें उस ऋग्वैदिक काल समाज में हमें दिखाई देती है। यहाँ पे बाल विवाह का प्रचलन था ही नहीं, बाल विवाह यहाँ पे नहीं था। इसके अलावा महिलाओं को पूरे तरीके से शिक्षा का यहाँ पे अधिकार था। इस ठीक है, आप लोगों ने देखा भी होगा, ठीक है, वैदिक जो भी ग्रंथ लिखा गया उसमें कई सारी महिलाओं का जिक्र मिलता है, जिससे कि अपाला, घोषा, विदुषी, स्त्रियों की स्थिति उसे प्रमाणित करती है कि इनके पास शिक्षा पर्याप्त रूप में मौजूद था। स्त्रियों का उपनयन संस्कार भी इस समय किया जाता था। उपनयन बहुत ही इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखिएगा। उपनयन संस्कार किया जाता था। राजनीतिक संस्थाओं में इनको एंट्री के लिए पूरी तरीके से, ठीक है, दरवाजा खुला हुआ था। इसके अतिरिक्त विधवा विवाह हो गया, नियोग प्रथा का अधिकार था। यद्यपि पुत्र प्राप्ति की कामना की जाती थी, लेकिन पुत्री के जन्म को उस समय, ठीक है, हेय नहीं माना जाता था, दुख का कारण नहीं माना जाता था। पितृसत्तात्मक समाज होने के बावजूद जानबूझकर स्त्रियों को नीचे दिखाने का प्रयास नहीं किया गया। लेकिन ये बस और बस ये सारी जो धारणाएं हैं उस ऋग्वैदिक काल तक सीमित रह गई। उत्तर वैदिक काल में आते आते यहाँ पे भी बहुत सारा परिवर्तन हो गया। दूसरा यहाँ पे रहन सहन खान पान को लेके, तो आर्य सूती एवं ऊनी वस्त्रों का उपयोग करते थे, ठीक है, सूती हो गया, उसी तरीके से ऊनी हो गया। स्त्री पुरुष दोनों आभूषण पहनते थे। अतिथि सरकार के रूप में बड़ों का सम्मान देने पर विशेष बल दिया जाता था। उनके निवास स्थान पर अब जो भी उनकी जो घर की जो संरचना, जैसे घास हो गया, फूस, बांस, लकड़ी से बनाए जाते थे। बीमारियों से छुटकारा पाने के लिए उस समय जादू टोने का भी सहारा लिया जाता था। पारिवारिक शिक्षा पर उस समय विशेष बल दिया जाता था तथा शिक्षा पूरी तरीके से मौखिक होती थी। शिक्षा को लेके भोजन में अनाज हो गया, अनाज के साथ साथ दूध एवं उससे बनी वस्तुओं एवं फल का प्रयोग करते थे। इसके अलावा सोमरस का काफ़ी इंपॉर्टेंट है, यहाँ ध्यान रखिएगा। सोमरस पेय पदार्थ के रूप में आप इसे समझ सकते हैं। सोमरस का विशेष महत्व था। उनके जीवन में ऋग्वेद का खासकर जो नौवां मंडल था, इसी सोम को भी समर्पित था, जो इसे प्रमाणित करता है। ठीक है, आगे चल के कहा जा रहा है कि ऋग्वैदिक आर्य मृतकों का पूरी तरीके से अंत्येष्टि के रूप में दाह संस्कार, बहुत इंपॉर्टेंट है यहाँ पे, दाह संस्कार करते थे। उसी तरीके से यहाँ पे देखिए उत्तर वैदिक कालीन सामाजिक व्यवस्था, अब ये पूरी तरीके से जो परिवर्तन का काल के रूप में जो माना जाता है, खासकर इस सामाजिक व्यवस्था को लेके, लेकिन अभी भी निरंतरता के रूप में कुछ ऐसे तत्व विद्यमान हैं जो ऋग्वैदिक काल में मौजूद थे। तो जो निरंतरता रही, देखिए कहा जा रहा है कि उत्तर वैदिक समाज का स्वरूप भी कुछ हद तक, पूरा का पूरा नहीं, ध्यान रखिए, कुछ हद तक जनजातीय रूप से पूरी तरीके से बना हुआ था। समाज में चतुर्वर्ण व्यवस्था पूर्ववत जो पहले से जो चली आ रही थी वर्ण व्यवस्था यहाँ पे मौजूद था, लेकिन इसमें कुछ ठीक है चेंजेज आया, वो चेंज हम लोग नीचे देख लेंगे। इसके अलावा कहा जा रहा है कि परिवार के मुखिया की विशेष स्थिति थी, उसे अन्य सदस्यों का नियमन करने का अधिकार होता था। इस काल में दास प्रथा जो ऋग्वैदिक काल में चल रहा था यहाँ भी बना रहा और दासों को घरेलू कार्यों में ही लगाया गया। जहां तक स्त्रियों की स्थिति की बात है तो उन्हें शिक्षण प्राप्त करने का अधिकार था। अधिकार यहाँ पे सीमित किया गया है सिर्फ शिक्षा को लेके, बाकी खासकर राजनीतिक गतिविधियों को लेके या फिर जीवन साथी के चुनाव को लेके, जैसे कि ऋग्वैदिक काल में था, वैसा यहाँ पे नहीं हुआ है। अब परिवर्तन के रूप में आप और बेहतर तरीके से समझ पाएंगे। पहला है यहाँ पे संपत्ति की अवधारणा। कहा जा रहा है कि कृषि के विकास एवं अधिशेष उत्पादन के कारण संपत्ति की अवधारणा का पूरी तरीके से विकास हो गया एवं वितरण व्यवस्था में स्पष्ट रूप से पूरी तरीके से असमानता के तत्व सामने आने लगे। जैसे कि ऐसी स्थिति में कहा जा रहा है कि अब पूरी तरीके से समाज में स्पष्ट रूप से वर्ण विभाजन हो गया। अब कर्म के स्थान पर कहा जा रहा है कि वर्ण ही सबसे महत्वपूर्ण हो गया और वर्णों के लिए उनके कार्य निर्धारित कर दिए गए। फलतः सामाजिक गतिशीलता अवरुद्ध होने लगी। अब अवरुद्ध होने का कारण यही था कि अभी जो वर्ण व्यवस्था यहाँ पे देखिए आ गई, ब्राह्मण का स्थान। अब एक बार फिर से देख लीजिए, ब्राह्मण कहा जा रहा है कि ब्राह्मण का स्थान समाज में सर्वोच्च हो गया, सबसे ऊंचा। उसी तरीके से ब्राह्मण के बाद यहाँ पे क्षत्रिय, इसका स्थान दूसरा था। युद्धास्त्रों के रूप में, ठीक है, युद्धास्त्रों के रूप में लोहे के प्रयोग होने के कारण क्षत्रियों की शक्ति में वृद्धि हो गई। तो लोहे की यहाँ पे प्रयोग किया गया, फलतः जो भी हथियार वगैरह बनाया गया वो सारे हथियार इन क्षत्रियों तक सीमित रहा, जिसके प्रयोग से, ठीक है, इनके द्वारा कहीं न कहीं अगर देखा जाए तो इनकी जो शक्ति में वृद्धि का पूरी तरीके से घोतक के रूप में सामने आ गया। उसी तरीके से बाकी जो अन्य जो दो कम्युनिटी यहाँ पे जो बच रही है, ठीक है, जैसे कि वैश्य, इसके अलावा यहाँ पे है शूद्र, ठीक है। फिर कहा जा रहा है कि तीसरा वर्ण वैश्य था और यह एकमात्र उत्पादक के रूप में, उत्पादन कर्ता के रूप में और साथ में करदाता के रूप में वो यहाँ पे मौजूद था। उपरोक्त तीन वर्णों को यहाँ पे द्विज का स्तर प्राप्त था, ध्यान रखिएगा, इन्हीं तीनों को द्विज बोला गया, ध्यान रखिएगा, तीनों को द्विज बहुत ही इंपॉर्टेंट है, कितने बार पूछ लिया जाता है, कितने लोग लगता है कि इसमें, ठीक है, वैसे शामिल नहीं थे लेकिन इसमें वैसे भी शामिल है। चतुर्थ वर्ण शूद्रों का था और इनकी जो स्थिति थी समाज में सबसे नीचे, सबसे निचले पायदान पे यही थे और इनका जो सबसे मुख्य काम होता था ऊपर के तीन वर्णों को, अर्थात इन द्विज की सेवा करना, इन द्विज की सेवा करना। कहा जा रहा है कि कुछ धर्म सूत्र में यहाँ तक बता दिया गया कि 10 वर्षीय ब्राह्मण 100 वर्षीय, ठीक है, क्षत्रिय से पूरी तरीके से श्रेष्ठ है। श्रेष्ठता को यहाँ पे अपनाने का, ठीक है, पूरी तरीके से एक ऑथराइज धर्म को यहाँ पे सामने लाना गया। शूद्रों को अब पूरी तरीके से अस्पृश्य माना जाने लगा।
अब ये पूरी की पूरी ये प्रक्रिया है। देखिए शूद्र है यहाँ पे नीचे, हर हाल में यहाँ पे जैसे चंडाल वगैरह हुआ करते थे, उनकी परछाई भी यहाँ पे उस उत्तर वैदिक काल समाज तक आते आते उसकी परछाई भी पड़ना नहीं होता था। बाकायदा जब शूद्र जब ठीक है गांव वगैरह में एंट्री मारता था तो अपने हाथे में एक लोहे की आवाज़ करने वाली चीज़ ले लेता था, जिसके वजह से जो भी गांव के लोग ठीक है आसपास अगर रोड में निकल के हैं तो अपने घरों में अंदर घुस जाए, इसकी परछाई भी पड़ना अशुभ होता था। ठीक है, खासकर ये मदिरा सेवन करते थे, मांस खाते थे। यही हाल ठीक है वैश्यों का कुछ हाल इनसे बेहतर था। वैश्य उस समाज में देखिए उत्पादनकर्ता के रूप में था, वणिक व्यापारी के रूप में यहाँ पे मौजूद था। तो स्वाभाविक है कि इसकी जो प्रक्रिया होगी जैसे कि इंटरेस्ट को लेके, ठीक है, अगर किसी को अगर ये मूलधन के रूप में अगर ब्याज दे रहा है, ठीक है, तो उसमें स्वाभाविक है, ठीक है, इंटरेस्ट आएगा ही आएगा। और इस इंटरेस्ट का विरोध करने वाले कहीं न कहीं जो ब्राह्मण थे, इस इंटरेस्ट को पूरी तरीके से धार्मिक चीज़ों से जोड़ के इसे अभिशाप के रूप में देखते थे कि ये सब बेकार के काम में कर रहे हैं। तो स्वाभाविक है कि वैश्य और ब्राह्मणों का थोड़ा सा जो टकराव होगा यहाँ पे सामने रहेगा ही रहेगा, क्योंकि बिल्कुल अगर आप लोगों ने देखा होगा फ्रांस की क्रांति को आप लोगों ने पढ़ा होगा, तो बिल्कुल उस फ्रांस की क्रांति के जो मध्यम वर्ग टाइप का ये जो वर्ग है, ठीक है, ये जो वैश्य है, यहाँ पे वो यहाँ पे दिखाई देता है। क्षत्रिय यहाँ पे शासक के रूप में यहाँ पे मौजूद है, जनस से गोप के रूप में मौजूद है, लेकिन इसकी ऑथेंटिक क्रिया को करवाने के लिए ब्राह्मण का रूप रोल यहाँ पे सबसे इम्पोर्टेंट होता था। खासकर बहुत सारे जो यज्ञ करवाना और यज्ञ करवा के पूरी तरीके से वैश्य और शूद्रों की एक जो धार्मिक दृष्टिकोण से पूरी तरीके से यहाँ पे डिपेंडेंट करवाना ब्राह्मण का रोल यहाँ पे काफ़ी इंपॉर्टेंट हो जाता था। तो कुल मिला के वैश्य और शूद्र, ठीक है, दोनों की स्थिति अगर देखा जाए उस समय के समाज में तो बहुत अच्छी स्थिति प्रतीत नहीं होती है कंपेरिजन टू ब्राह्मण और क्षत्रिय। यही परंपरा धीरे धीरे काफ़ी लंबे समय तक चलती रही चलती रही। नेक्स्ट, गोत्र की अवधारणा। देखिए उत्तर वैदिक काल में एक महत्वपूर्ण परिवर्तन यह आया कि गोत्र की अवधारणा विकसित हो गई। विवाह में कहा जा रहा है कि गोत्र बहिर्गमन को प्राथमिकता दी गई। विवाह को लेकर कहा जा रहा है। अभी तक देखिए गोत्र की जो अवधारणा थी, जैसे कि समूचे जो गाय का जो, ठीक है, गोधन इसे बोला जाता है, गोधन, ठीक है, ये कबीलाई क्षेत्र का मान लीजिए कि कबीलाई क्षेत्र का पूरे गायों को जहाँ पे रखा जाता था उसे गोधन बोला गया। इसी गोधन से जो गोत्र की जो अवधारणा आई इसको विवाह में भी पूरी तरीके से अप्लाई किया गया। विवाह में अप्लाई करने का उनका कारण यही था कि भाई अगर हम लोग अपने ही अपने गोत्र में अगर शादी करेंगे तो शायद समाज उतना बड़ा एक्सपेंड नहीं करेगा। तो उन लोगों ने पूरी तरीके से सामाजिक एवं राजनीतिक विस्तार के लिए देखिए क्या खेला जा रहा है यहाँ पे, सामाजिक प्लस राजनीतिक विस्तार देने के लिए पूरी तरीके से गोत्र की अवधारणा को यहाँ पे सामने लाया गया। अब ऐसे व्यक्तियों से संबंध होने लगे जो एक दूसरे से पूरी तरीके से अलग थे। तो इसे आप लोग ध्यान रखिएगा, यही था पूरा का पूरा गोत्र की अवधारणा। नेक्स्ट यहाँ पे आश्रम व्यवस्था। उत्तर वैदिक काल में देखिए आर्यों ने आश्रम व्यवस्था का विकास कर दिया। इस आश्रम व्यवस्था से संबंध होने लगे जो एक दूसरे से पूरी तरीके से कहा जा रहा है, ठीक है, कि अलग हो के भी अलग ना हो सके। तो आश्रम व्यवस्था में इस व्यवस्था का पूरी तरीके से उद्देश्य ही था कि चार पुरुषार्थ को प्राप्त करना एवं ऋण से मुक्त होना। जैसे कि जो चार स्टेज है, एक, दो, तीन, चार, ठीक है। चार अवस्था जनरली आप लोगों को पता होना चाहिए। जैसे कि ये होता है ब्रह्मचर्य, ठीक है, दूसरा होता है यहाँ पे गृहस्थ, उसके बाद आ जाएगा वानप्रस्थ और उसके बाद आ जाएगा संन्यासी, ठीक है। तो ये प्रक्रिया है लगभग हर किसी के लाइफ में ये समय, ठीक है, सारा का सारा जो समय होता है आता ही आता है। जिसे ब्रह्मचर्य शादी से पहले, शादी के बाद गृहस्थ लाइफ शुरू हो जाएगा और जब गृहस्थ लाइफ स्टेबलाइज होने लगेगा, पूरी तरीके से स्टेबलाइज स्टेबलाइज हो जाएगा तो वानप्रस्थ में आ जाएगा। और एक समय के बाद सब चीज़ छोड़ के, ठीक है, लगभग साठ सत्तर साल के बाद संन्यासी जीवन को व्यतीत करना था। तो उत्तर वैदिक काल में यही आश्रम व्यवस्था के रूप में काफ़ी लंबे समय तक चला। स्त्रियों की स्थिति में नेक्स्ट कहा जा रहा है यहाँ पे गिरावट, क्योंकि स्त्रियों की स्थिति में सबसे अधिक परिवर्तन हुआ है और ये जो परिवर्तन हुआ है कोई सकारात्मक के तौर पे नहीं बल्कि एक नकारात्मक के तौर पे हुआ, क्योंकि यहाँ आते आते उत्तर वैदिक काल में उपनयन के अधिकार को पूरी तरीके से छीन लिया गया, अब उन्हें दिया ही नहीं गया। पुत्री के जन्म को यहाँ पे अभिशापित मान लिया गया, अभिशाप के रूप में माना गया। खुद इसको पर, ठीक है, सही करने के लिए ऐतरेय ब्राह्मण में बोल दिया गया कि पुत्र परिवार का रक्षक और पुत्री दुख का कारण है। अब देखिए इस तरह का स्टेटमेंट अगर दिया जा रहा है तो स्वाभाविक है कि पूरे के पूरे समाज में उन स्त्रियों की स्थिति खराब होगी ही होगी। आगे कहा जा रहा है मैत्रेयी संहिता में, मैत्रेयी सुनते चलिए, संगति में कि स्त्री को जुए एवं शराब के समान बताकर उसे भी दुर्गुणों की श्रेणी में रखा गया। बाल विवाह का यहाँ पे प्रचलन कर दिया गया और बाल विवाह का जो प्रचलन किया गया रेशियो वन एच टू थ्री होता है। आप इसी से आप अनुमान लगा सकते हैं कि कितनी स्थिति वहाँ पे खराब होती चली गई। स्त्रियाँ पुरुषों के पूर्णतः अधीन कर दी गई, उनकी शिक्षा दीक्षा पर पूरी तरीके से नियंत्रण लगा दिया गया। स्वयं बृहदारण्यक उपनिषद में याज्ञवल्क्य ने गार्गी का सर तोड़ने की बात कही, जो उपरोक्त तथ्य को प्रमाणित करता है। इस प्रकार उत्तर वैदिक काल के सामाजिक ढांचे में पूरी तरीके से महत्वपूर्ण परिवर्तन आया। अब यहाँ से जो गिरावट है, ये गिरावट कभी भी आपको, ठीक है, ये किसी सदी तक देख लीजिए, ये हमेशा हमेशा सदियों तक चलता रहा, चलता रहा, चलता रहा। और इसीलिए यहाँ पे माना जाता है कि उत्तर वैदिक काल के बाद से स्त्रियों की स्थिति में सबसे बड़ा जो व्यापक परिवर्तन हुआ, वो परिवर्तन कभी भी सकारात्मक तौर पे, ठीक है, बढ़ने का नाम नहीं लिया। इक्कीसवीं सदी में कुछ लोगों की मानसिकता बदल रही है, खासकर इस पितृसत्तात्मक समाज में। तो कुल मिला के यही था ऋग्वैदिक समाज और उत्तर वैदिक समाज में। अब कुछ शब्दावलियाँ एवं अर्थ यहाँ पे वैदिक कालीन सामाजिक व्यवस्था का जनरली प्रीलिम्स में से पूछ लिया जाता है। जैसे नीवी है, कमर के नीचे पहना जाने वाला वस्त्र, वासस कमर के ऊपर पहना जाने वाला वस्त्र, अधिवासम ऊपर से धारण किए जाने वाला चादर या ओढ़नी, तच्छा बढ़ई के रूप में, कर्मा धातु कर्म करने वाले, वेकनाट सूदखोर होते थे और स्त्री नाविक के रूप में यहाँ पे मौजूद थे। तो ठीक है फ्रेंड्स, उम्मीद है आप लोगों को लेक्चर पसंद आ रहा होगा। लेक्चर पसंद आ रहा है तो प्लीज़ शेयर जरूर करते रहे। And thanks for watching, God bless you.